सभी सम्मानित साथियों को नमस्कार। हम झंडा फहराने के आदर्श नियमों के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। ये नियमों का सभी नागरिकों को पता होना चाहिए। राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई व चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो होना चाहिए। किसी दूसरे झंडे को राष्ट्रीय ध्वज से ऊंचा नहीं लगाया जाएगा। राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाए तो उसकी स्थिति विशिष्ट व सम्मानपूर्ण हो। राष्ट्रीय ध्वज फहराते समय डंडे में दूसरा ध्वज नहीं होना चाहिए। जब झंडा क्षतिग्रस्त या खराब हो जाए तो उसे एकांत में अधिमान्यतः तरीके से पूर्णतया नष्ट कर दिया जाए। झंडा फहराते समय इन बातों का ख्याल जरूर रखें। झंडे का इस्तेमाल सजावट, पताका या पुष्प गुच्छ के रूप में नहीं होना चाहिए। झंडे का प्रयोग किसी प्रकार की पोशाक के रूप में नहीं होगा। झंडे को तकिया, रुमाल अथवा ड्रेस पर कढ़ाई के तौर पर नहीं होगा। झंडे पर किसी प्रकार के अक्षर नहीं लिखे जाएंगे। झंडे का प्रयोग किसी स्मारक प्रतिमा को ढकने के लिए नहीं किया जाएगा। झंडे को इस तरह से बांधा या फहराया न जाए जिससे वह क्षतिग्रस्त हो। झंडे को जमीन फर्श पर नहीं गिरने दिया जाए, पानी में न डूबने दिया जाए। झंडे को फहराने के समय केसरिया रंग ऊपर की ओर होना चाहिए। किसी वाहन पर झंडा दाहिने ओर मजबूती से लगे डंडे पर ही लगाएं। परेड जुलूस में झंडा दाहिने ओर लेकर चलना होगा। किसी भी विज्ञापन के तौर पर झंडे का उपयोग नहीं होगा। सभा में मंच पर तिरंगा इस प्रकार फहराया जाएगा कि जब वक्ता का मुंह श्रोताओं की ओर हो तो तिरंगा उसके दाहिने ओर होगा। झंडे को स्फूर्ति से फहराया जाए और धीरे धीरे आदर के साथ उतारा जाए। तो प्यारे देशवासियों, प्यारे बच्चों, शिक्षक साथियों, अभिभावकों, सभी से आह्वान है कि हमारे राष्ट्र प्रतीकों का, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का पूर्ण सम्मान के साथ आज़ादी का अमृत महोत्सव हो, स्वतंत्रता दिवस हो या गणतंत्र दिवस हो या किसी भी राष्ट्रीय पर्व पर विशेष नियमों का ध्यान रखा जाए और सम्मान पूर्वक राष्ट्रीय ध्वज जान से प्यारे तिरंगे को फहराया जाए।